आज है संडे और संडे कमेंट बॉक्स में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। गाइज, पिछले संडे कमेंट बॉक्स को इतना ज़्यादा पसंद करने के लिए वेरी वेरी थैंक यू। आज का जो टॉपिक होगा वो ये होगा, normal delivery के कुछ गुप्त लक्षण कौन-कौन से होते हैं। गाइज, इस वीडियो में मैं आपके प्रेगनेंसी के एक से लेके 9 मंथ के बीच के सारे उन हाईलाइटेड लक्षण को बताऊंगी जो normal delivery के तरफ इशारा करते हैं। साथ ही साथ आपके अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट्स के बारे में भी इस वीडियो में बात की जाएगी, जिससे आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और आज के आज आप ये जान लेंगी, चाहे आपकी प्रेगनेंसी का कोई भी मंथ चल रहा है, आसानी से कंफर्मेशन हो जाएगी कि normal delivery जो है वो पक्की हो चुकी है। जो भी आपके मन में डाउट चल रहा है अभी के समय में, उन सारे डाउट के बारे में भी चर्चा की जाएगी। तो चलिए गई इसी बात में वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। गाइस, यहाँ हम फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे, कुछ गुप्त लक्षण की बात करते हैं। सबसे पहले तो एक से तीन महीना कंसिडर करते हैं। एक से तीन महीना के बीच में अगर आपको मॉर्निंग सिकनेस हो रहा है, आपको वॉमिटिंग की समस्या हो रही है, साथ ही साथ आपको एक थकान महसूस होता है, आपको गैस बनने की समस्या है, तो ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी के तरफ इशारा करती है। और जब भी प्रेगनेंसी हेल्दी होती है वहाँ पे जस्ट normal delivery की कंफर्मेशन हो जाती है। देखिए गाइस, भगवान ने तो normal delivery ही बनाया है। अब यहाँ पे जो है वो किसी की प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है, इस केस में डॉक्टर्स उनका सीजेरियन करते हैं, लेकिन नेचुरल चीज़, natural birth जो है वो normal delivery ही होता है। अब हम नेक्स्ट जानेंगे तीन से छः महीने के बीच में बदलाव की। अगर इस समय के अंदर आपके पेट का आकार जो है वो धीरे-धीरे निकल रहा है, यानी कि कोई भी आपके पड़ोस की, आपकी जानकार कोई भी लेडी आपको आसानी से पॉइंट आउट कर रही है कि शायद आपकी प्रेगनेंसी चल रही है क्या, तो अगर आपसे लोग इस तरह की बातें पूछते हैं, आपके बच्चे की ग्रोथ सही तरीके से हो रही है, तो ये भी एक इशारा है normal delivery के तरफ। अब हम बात करेंगे सात से लेके नौ महीने के बीच। इस समय आपका वज़न काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ होता है और अभी भी वेट बढ़ रहा होता है। बच्चे का एक केजी से ऊपर वेट हो जाता है सातवां महीना स्टार्ट होने से पहले। उसका भी वज़न कह सकते हैं हर वीक के अनुसार डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम तक बढ़ने लगता है। इस समय में सबसे ज़्यादा normal delivery के लक्षण दिखते हैं। पहले तो आपके बच्चे का सर नीचे जाना चाहिए।
आप जहाँ से जिस हिस्से से यूरिन पास करती हैं वहाँ एक दर्द बना हुआ रहे, जो भी इशारा करती है normal delivery के तरफ। अगर बात किया जाए कि आपके मूड के ऊपर बात किया जाए, स्ट्रेस फ्री अगर आप लाइफ जी रही हैं या ऑटोमेटिक जी रही हैं या फिर ट्राई कर रही हैं, हर केस में अगर आप स्ट्रेस फ्री हैं तो normal delivery के हार्मोन्स बहुत आसानी से रिलीज होंगे और आपकी normal delivery ही करवाई जाएगी। अब साथ ही साथ लास्ट एक चीज़ कहना चाहूँगी डॉक्टर्स के ऊपर, आपको सबसे पहले एक ऐसे डॉक्टर का चुनाव करना है जिनके पास बहुत ज़्यादा normal delivery होती है महिलाओं की। वैसे डॉक्टर के पास मत जाइए जो ज़्यादातर सी सेक्शन करते हैं, क्योंकि वहाँ आपके भी सी सेक्शन होने की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती है। यहाँ गाइज मैं किसी डॉक्टर को ब्लेम नहीं करना चाहूँगी, सभी डॉक्टर इस तरह के नहीं होते हैं, लेकिन कुछ डॉक्टर तो हैं जिस कारण हम तक उस तरह की बातें पहुँचती है कि कुछ पैसों के लिए normal delivery नहीं कराकर सी सेक्शन करवाया गया। तो ये सब समाज की ये चीज़ें हैं, तो इन चीज़ों से आप खैर पूरे समाज को बदलना इतना आसान नहीं है, वो भी जब आपकी प्रेगनेंसी चल रही है। बेहतर होगा एक कह सकते हैं ऐसे डॉक्टर का चुनाव करें जिनके यहाँ आपकी बातों को सुना जाए, आपको समझा जाए और आपके हिसाब से आपकी normal delivery कराई जाए। मिलती हूँ कल की वीडियो में। Thanks for watching, तब तक के लिए bye bye and take care.